हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास सेवेंथ की भूगोल की बुक से चैप्टर नंबर फोर की पार्ट फोर। पिछले क्लास में हमने पार्ट वन से पार्ट थर्ड तक कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज हम पढ़ेंगे पवन से। पवन मीन्स हवा। यहाँ लिखा है उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु की गति को पवन कहते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि उच्च दाब क्षेत्र क्या होता है और निम्न दाब क्षेत्र क्या होता है। मान लीजिए ये दो क्षेत्र हैं, एक क्षेत्र में ठंडी हवा है और दूसरे क्षेत्र में गर्म हवा है। तो जो ये पहली वाली क्षेत्र है जिसमें ठंडी हवा है, ठंडी हवा में भार होती है और भार होने की वजह से उस क्षेत्र में उस वायु का दबाव पड़ता है, इसलिए ये क्षेत्र उच्च दाब क्षेत्र कहलाएगा। और ये जो क्षेत्र है जिसमें गर्म हवा है, गर्म हवा हल्की होकर ऊपर उठती है, इसमें भार क्षेत्र के ऊपर नहीं लगता, यहाँ पर जो भार होती है वो बहुत ही लो होती है, इसलिए इस क्षेत्र को निम्न दाब क्षेत्र कहते हैं। तो यहाँ पर क्या लिखा है कि उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु की गति को पवन कहते हैं, यानी कि जब उच्च दाब क्षेत्र से जब निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु गति करती है, वायु बहती है, उसी को कहते हैं पवन। यानी कि जब हवा ठंडी होकर ऊपर उठती है तो ये जो क्षेत्र है वो खाली हो जाती है। इसी क्षेत्र को भरने के लिए ये जो उच्च दाब वाले क्षेत्र की हवा है इस क्षेत्र की ओर बहती है। जब इस क्षेत्र की ओर बहती है, इसी की गति को कहते हैं पवन। आप पवन को काम करते देख सकते हैं जब ये सड़क पर गिरी पत्तियों को उड़ाती अथवा तूफान के समय पेड़ों को उखाड़ देती है। कभी-कभी जब पवन धीरे बहती है तो आप इसे महीन धूल या धुएं को उड़ाते देख सकते हैं। कभी-कभी पवन इतनी तेज होती है कि इसके विपरीत दिशा में चलना कठिन हो जाता है। आपने अवश्य अनुभव किया होगा कि तेज पवन में छाता लेकर चलना आसान नहीं है। यहाँ क्या कहा जा रहा है? यहाँ कहा जा रहा है कि ऐसे तो हम हवा को देख नहीं सकते हैं, लेकिन हवा जो काम करती है, पवन जो काम करती है, उसको हम महसूस कर सकते हैं और पवन को काम करते हुए देख सकते हैं। अब पवन को किस तरह से काम करते हुए देख सकते हैं? तो जब हवा चलती है उस वक्त सड़क पर गिरी हुई पत्तियां उड़ती हैं और तूफान जब आता है उस समय वो पेड़ों को उखाड़ देती है। तो कभी-कभी जब पवन धीरे बहती है, ऐसे तो जब पवन बहुत तेज़ी से बहती है तो उसको तूफ़ान कहते हैं, लेकिन जब पवन धीरे बहती है तो इस वक्त जो महीन धूल होती है वो भी उड़ती है, धुएं को भी वो पवन उड़ाती है। और कभी-कभी जो हवा है, जो पवन है, इतनी तेज़ होती है कि इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में चलना मुश्किल हो जाता है।
आपने ज़रूर ये फील किया होगा कि जब तेज़ हवा चलती है तो छाता लेकर चलना आसान नहीं होता है। छाता तेज़ हवा की वजह से वो उलट जाती है, छाता मुड़ जाती है। तीन अन्य उदाहरण सोचिए जब तेज पवन के कारण आपके लिए समस्या उत्पन्न हुई हो। पवन को मुख्यतः तीन प्रकारों में विभाजित किया जा सकता है। तो जब तेज हवा चलती है तो उस वक्त छाता तेज हवा में उड़ने लगती है, जिससे कि ऑपोजिट डायरेक्शन में चलना भी कठिन हो जाता है और जब तेज़ हवा चलती है तो छाता लेकर चलना भी मुश्किल हो जाता है। यहाँ आपसे ये कहा जा रहा है कि आप ऐसे तीन एग्जाम्पल को सोचिए जिससे कि जब तेज़ हवा चलती है तो उस उस तेज़ हवा चलने की वजह से आपको प्रॉब्लम हुई हो। यहाँ लिखा है पवन को मेनली तीन तरह से विभाजित किया जा सकता है, लेकिन विभाजन को पढ़ने से पहले हम यहाँ पढ़ लेते हैं एक हिंट। यहाँ लिखा है पवन का नाम उसके आने की दिशा के आधार पर निर्धारित होती है, यानी कि पवन जिस दिशा से आती है उसी दिशा के आधार पर उस पवन का नाम होता है। उदाहरण के लिए पश्चिम से आने वाली पवन को पश्चिमी यानी पछुआ पवन कहते हैं। अब हम लोग पढ़ लेते हैं कि पवन को कितने प्रकारों में विभाजित किया जा सकता है। पवन को तीन प्रकारों में विभाजित किया जा सकता है। पहला है स्थायी स्थायी पवनें, दूसरा है मौसमी पवनें और तीसरा है स्थानीय पवनें। सबसे पहले पढ़ेंगे स्थायी पवनें किसे कहते हैं। व्यापारिक पश्चिमी एवं पूर्वी पवनें स्थायी पवनें हैं, यानी कि जो व्यापारिक पश्चिमी पवन है और पूरब से चलने वाली जो पवन है वो स्थायी पवनें हैं। ये वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती रहती हैं और जो ये स्थायी पवनें हैं वो साल भर लगातार कंटिन्यूअसली एक ही दिशा में चलती रहती हैं। जो दिशा निश्चित होती है उसी दिशा में वो लगातार चलती रहती है। मौसमी पवनें किसे कहते हैं? ये पवनें विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती रहती है, यानी कि ये जो मौसमी पवनें होती हैं, जो मौसम के बेस पर जो हवा होती है, ये जो हवा है, ये जो पवनें हैं वो अलग-अलग मौसम में अपनी डायरेक्शन बदलती रहती है। उदाहरण के लिए भारत में मानसूनी पवनें, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर भारत में जो मानसूनी पवनें हैं वो पवन जो बारिश लाती है उसे मानसूनी पवनें कहते हैं। तो ये जो पवन है वो अपनी ऋतु के हिसाब से ही अपनी डायरेक्शन बदलती है। नेक्स्ट है स्थानीय पवनें। स्थानीय पवनें किसे कहते हैं? ये पवनें किसी छोटे क्षेत्र में वर्ष या दिन के किसी विशेष समय में चलती है। ये जो स्थानीय पवनें हैं यानी किसी क्षेत्र की जो पवन होती है, स्थानीय पवन किसे कहते हैं? किसी क्षेत्र की पवन। ये पवनें किसी छोटे क्षेत्र में साल या दिन के किसी विशेष समय में, किसी एक निश्चित समय में चलती है। उदाहरण के लिए स्थल एवं समुद्र शरीर समीर, स्थल मीन्स जमीन एवं समुद्री समीर मीन्स समीर मीन्स हवा। तो जो ज़मीन की जो हवा है और समुद्री यानी समुद्र की जो हवा है इसके एग्जाम्पल है।
क्या आपको भारत के उत्तरी क्षेत्र की गर्म एवं शुष्क स्थानीय पवन याद है? इसे लू कहते हैं। यहाँ आपसे क्वेश्चन किया जा रहा है कि क्या आपको भारत के उत्तर क्षेत्र की तरफ जो चलने वाली गर्म हवा है और जो शुष्क हवा है यानी जो सूखी हवा है जिसमें नमी नहीं रहती है, ऐसे स्थानीय पवन याद है? इसे लू कहते हैं। लू किसे कहते हैं? गर्म एवं शुष्क हवा को लू कहते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि अलग-अलग तरह के जो पवन है उनकी डायरेक्शन क्या है और ये ध्रुव है यानी जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल है उसमें उच्च दाब होती है क्योंकि वहाँ पर जो हवा है वो भारी होती है कि उसमें भार होती है और उस क्षेत्र में उच्च दाब होता है। चक्रवात, चक्रवात किसे कहते हैं? लगातार जब बारिश होती रहती है उसे चक्रवात कहते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे आर्द्रता के बारे में। आर्द्रता मीन्स ह्यूमिडिटी। जब जल पृथ्वी एवं विभिन्न जलाशयों से वाष्पित होता है तो ये जलवाष्प बन जाता है। वायु में किसी भी समय जलवाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। यहाँ लिखा है कि जब पानी पृथ्वी और अलग-अलग जो जलाशय होते हैं जहाँ पर पानी जमा रहती है, चाहे वो तालाब हो, चाहे वो झील हो, चाहे वो समुद्र हो, इस तरह के जलाशयों से पानी वाष्पित होता है यानी इवेपोरेट होता है, वो गर्म होकर भाप में बदलता है तो ये जलवाष्प बन जाता है यानी कि वो वाटर वेपर में बन बदल जाता है। वायु में किसी भी समय जलवाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। जब पानी भाप बन जाती है, भाप बनकर वो वायु में मिक्स हो जाती है, वो वायु में आ, मिल जाती है, तो हवा में किसी भी समय किसी भी वक्त जलवाष्प की मात्रा को यानी कि जो पानी भाप बनकर हवा में मिल गई है उसकी जो मात्रा है उसको आर्द्रता कहते हैं। यानी कि हवा में जो जलवाष्प होता है उसी को आर्द्रता कहते हैं, जिसे हम नॉर्मली नमी कहते हैं और ह्यूमिडिटी कहते हैं। जब वायु में जलवाष्प की मात्रा अत्यधिक होती है तो उसे हम आर्द्र दिन कहते हैं। जैसे जैसे वायु गर्म होती जाती है इसकी जलवाष्प धारण करने की क्षमता बढ़ती जाती है और इस प्रकार यह और अधिक आर्द्र हो जाती है। यहाँ लिखा है कि जब हवा में जलवाष्प की मात्रा अधिक हो जाती है यानी कि दिन के समय में जब पानी भाप बनकर हवा में मिल जाती है और जलवाष्प की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो ऐसे दिन को हम आर्द्र दिन कहते हैं। जैसे जैसे हवा गर्म होती जाती है इसकी जल वाष्प धारण की क्षमता बढ़ती जाती है, क्योंकि जब हवा गर्म होगी तो ही वो जलाशय के पानी को भाप बनाकर बनाएगी और जब जलाशय का पानी भाप बनकर ऊपर उड़ेगा तभी वो वायु में आ, मिक्स हो जाएगा, तभी वो वायु में मिल जाएगा। इसीलिए यहाँ कहा गया है कि जो वायु गर्म हो जाती है, जो हवा गर्म हो जाती है, इसकी जल वाष्प धारण की क्षमता बढ़ जाती है और इस प्रकार ये और अधिक आर्द्र हो जाती है।
आर्द्र दिन में कपड़े सूखने में काफ़ी समय लगता है, यानी कि जो नमी भरी दिन होती है, जो ह्यूमिडिटी भरी दिन होती है, उसमें कपड़ा सूखने में काफ़ी समय लगता है, क्योंकि कपड़े में पानी होता है और हवा में भी जो पानी की बूंदें हैं वो वाटर वेपर के रूप में हवा में भी रहती है और इस वजह से कपड़े सूखने में काफ़ी समय लग जाता है एवं हमारे शरीर से पसीना आसानी से नहीं सूखता और हम असहज महसूस करते हैं और जो हमारे शरीर से पसीना बहता है वो भी आसानी से नहीं सूखता है और हम अनकंफर्टेबल महसूस करते हैं। जल वाष्प ऊपर उठता है तो ये ठंडा होना शुरू हो जाता है। जल वाष्प संघनित होकर ठंडा होकर जल की बूंद बनाते हैं और जब जल वाष्प ऊपर उठता है, यानी कि जब हवा गर्म हो जाती है और वो जलाशय के वाटर को, जलाशय के पानी को जब भाप बनाकर ऊपर उठाती है और भाप बनकर जब जो पानी है वो भाप बन जाती है और हवा में जब मिक्स हो जाती है तो वो ऊपर की ओर उठती है। लेकिन जब ऊपर की ओर उठना शुरू होती है तो ऊपर जाकर वो ठंडी होनी शुरू हो जाती है और जल वाष्प संघनित होकर, यानी फिर जो भाप है, जो पानी भाप बन गई है, वो इकट्ठे हो जाती है और ठंडा हो जाती है और जल के वो बूंद बनाती है। बादल इन्हीं जल बूंदों का ही एक समूह होता है और जब वो बूंद बनाते हैं तो जो बादल है इन्हीं पानी की बूंदों का एक समूह होता है। जब जल की ये बूंदें इतनी भारी हो जाती हैं कि वायु में तैर ना सके, तब ये वर्षण के रूप में नीचे आ जाती हैं और जब जल इतनी ठंडी हो जाती है वो बूंदें बनाती हैं और बूंदें इतनी भारी हो जाती हैं कि वो वायु में नहीं रहती हैं, वो वायु में तैर नहीं सकती हैं, तब ये बारिश के रूप में नीचे आ जाती है, बारिश के रूप में वो हमें मिलती है। आकाश में उड़ते हुए जेट हवाई जहाज अपने पीछे सफ़ेद पद चिन्ह छोड़ते हैं। इनके इंजनों से निकली नमी संघनित हो जाती है। वायु के गतिमान न रहने की स्थिति में ये संघनित नमी कुछ देर तक पथ के रूप में दिखाई देती है। यहाँ लिखा है कि जब आकाश में जेट हवाई जहाज उड़ती है तो वो अपने पीछे एक सफ़ेद रास्ता का निशान छोड़ती जाती है और जो जेट हवाई जहाज़ है इसके इंजन से जो नमी होती है, जो नमी निकली होती है वो संघनित हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है और वायु के गतिमान ना रहने की स्थिति में ये संघनित नमी कुछ देर तक पथ के रूप में दिखाई देती है और जो वायु है वहाँ पर गति, वायु गतिमान नहीं रहती है और गतिमान वायु वहाँ पर बहती नहीं है, गतिमान नहीं रहती है, वायु में गति नहीं रहती है। इसकी वजह से ही वो जो जेट हवाई जहाज़ से निकली हुई नमी है जो इकट्ठी हो जाती है वो कुछ देर तक वो इकट्ठी ही रहती है और तब हमें ये एक रास्ते के रूप में दिखाई देती है। लेकिन अगर जब वहाँ पर वायु गतिमान रहती तो ये जो नमी है वो इकट्ठी नहीं होती और वो इधर उधर हट जाती और वो जमा नहीं रहती और हमें पथ के रूप में दिखाई नहीं देती। लेकिन जब वायु वहाँ गतिमान नहीं रहती है तभी जो जेट हवाई जहाज़ से निकली हुई नमी है वो संघनित हो जाती है और वायु के गतिमान ना रहने की वजह से यही नमी कुछ देर तक हमें रास्ते के रूप में दिखाई देती है। पृथ्वी पर जल के रूप में गिरने वाला वर्षण वर्षा कहलाता है। यहाँ लिखा है पृथ्वी पर जल के रूप में गिरने वाला वर्षण, यानी कि जब जल वाष्प ऊपर जाकर ठंडी हो जाती है फिर वो बूंदों में बदल जाती है और जब बूंदें भारी हो जाती हैं तो वो पृथ्वी पर आती है, नीचे गिरती है। तो यही लिखा है कि पृथ्वी पर जल के रूप में गिरने वाला जो वर्षण होता है उसे वर्षा कहते हैं। ज़्यादातर भौम जल वर्षा जल से ही प्राप्त होता है और ज़्यादातर जो ज़मीन के अंदर का पानी है वो हमें वर्षा जल से ही मिलता है, क्योंकि जब वर्षा वर्षा होती है तो वो ज़मीन एब्जॉर्ब कर लेती है और एब्जॉर्ब करने के बाद ज़मीन के अंदर पानी जमा हो जाता है जो हमें भौम जल के रूप में मिलता है। पौधे जल संरक्षण में मदद करते हैं और जो पौधे होते हैं वो पानी को बचाने में मदद करते हैं। कैसे पानी को बचाने में मदद करते हैं? क्योंकि पौधे की जो जड़ें होती हैं वो मिट्टी को पकड़े हुए रहती हैं और मिट्टी में ही जो पानी है वो पानी ही पानी जो रहता है वो जमा रहता है। जब पहाड़ी पार्श्वों से पेड़ काटे जाते हैं, वर्षा जल अनावृत पहाड़ों से नीचे बहता है एवं निचले इलाकों में बाढ़ का कारण बनता है। क्रियाविधि आधार पर वर्षा के तीन प्रकार होते हैं, संवहनी वर्षा, पर्वतीय वर्षा एवं चक्रवाती वर्षा। यहाँ लिखा है कि जब पहाड़ी पार्श्वों से यानी कि जो पहाड़ी इलाकों से पेड़ काटे जाते हैं तो पेड़ ना होने की वजह से जब वहाँ पर बारिश होती है तो जो वर्षा जल है वो पहाड़ों से नीचे बहने लगता है और बहने के बाद वो निचले इलाकों में बाढ़ लाता है। क्रियाविधि आधार पर यानी कि काम के आधार पर वर्षा के तीन प्रकार होते हैं, संवहनी वर्षा, पर्वतीय वर्षा और चक्रवाती वर्षा। इन वर्षा को हम लोग एक पिक्चर के माध्यम से समझ सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चक्रवाती वर्षा है, यानी कि यहाँ ठंडी, ये जो गर्म वायु है ये ऊपर की ओर उठती है और ठंडी होकर ये बारिश के रूप में यहाँ गिरती है। ये चक्रवाती वर्षा है जो लगातार कई दिनों तक बारिश होती रहती है। और पर्वतीय इलाकों में होने वाली जो वर्षा है उसे पर्वतीय वर्षा कहते हैं, क्योंकि दिन के समय में गर्मी अधिक होती है और जलाशय का जो पानी है वो भाप बनकर ऊपर उठता है और जो सेकंड टाइम होते होते यानी दोपहर के बाद होने दोपहर के बाद बारिश होने लगती है। तो ऐसी जो बारिश है वो पर्वतीय पर्वत क्षेत्रों में होती है, इसे पर्वतीय वर्षा कहते हैं। और ये है संवहनी वर्षा, यानी कि गर्म वायु ऊपर की ओर उठती है और फिर ठंडी होकर बारिश के रूप में नीचे आती है, उसे कहते हैं संवहनी वर्षा। और ये लगातार ऐसी वर्षा नहीं होती है, जिस तरह से चक्रवाती वर्षा लगातार कई दिनों तक होती है, संवहनी वर्षा लगातार नहीं होती।
यहाँ लिखा है, पौधों तथा जीव जंतुओं के जीवित रहने के लिए वर्षा बहुत महत्वपूर्ण है। चाहे वो पौधे हों, चाहे वो जानवर हों, चाहे इंसान हो, हर किसी को जिंदा रहने के लिए वर्षा बहुत महत्वपूर्ण है। वर्षा क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि इससे तो हमें पानी मिलती है और साथ ही साथ पौधे भी इससे ग्रो करते हैं। इससे धरातल को ताज़ा जल प्रदान होता है, यानी कि जो ज़मीन है उसे ताज़ा पानी मिलता है। यदि वर्षा कम हो तो जल की कमी तथा सूखा हो जाता है और अगर वर्षा कम होती है, बारिश कम होती है तो पानी की कमी हो जाती है और क्षेत्र में सूखा हो जाता है। इसके विपरीत अगर वर्षा अधिक होती है तो बाढ़ आ जाती है और इसके उल्टा अगर ज़्यादा बारिश होती है तो उस क्षेत्र में बाढ़ आ जाती है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.